Hello and welcome to yet another video of NBB news. मेरा नाम तोहिदुर रहमान है, मैं हूं टीम next big brand से और आज की इस NBB news के वीडियो में हम कई सारी न्यूज़ जो है यहाँ पे कवर करने वाले हैं। शुरू करते हैं पहली खबर से। तो 197 कम्युनिकेशंस लिमिटेड जो कि डिजिटल पेमेंट फर्म paytm को यहाँ पे ओन करती है, उन्होंने रिपोर्ट किया है कि फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में 3629 करोड़ का कंसोलिडेटेड रेवेन्यू रिपोर्ट किया है, जो कि बताया जा रहा है कि 1.4% का इंक्रीज़ है अगर इसको लास्ट फाइनेंशियल ईयर से कंपेयर करें तो। लेकिन जो स्टैंड अलोन बेसिस की बात करें तो यहाँ पे जो रिपोर्टेड रेवेन्यू है वो 3351 करोड़ का बताया गया है, जिसको अगर कंपेयर करें लास्ट ईयर से तो 1% का फॉल इसमें बताया गया। कंपनी ने आगे ये भी रिपोर्ट किया है कि जो कंसोलिडेटेड नेट लॉस है वो 2942 करोड़ का रहा है इस सेम फिस्कल में। वहीं पे जो है 30% का डिक्रीज यहाँ पे जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर के मुकाबले है उसमें देखने को मिला है। मैं आपको बता दूं कि कंपनी का जो टोटल एक्सपेंस रहा है इस फिस्कल के लिए तो वो बताया जा रहा है कि 6226 करोड़ रहा है कंसोलिडेटेड बेसिस पे। वहीं पे अगर बात करें यहाँ पे शेयर होल्डिंग की तो अलीबाबा डॉट कॉम की शेयर होल्डिंग जो है वो यहाँ पे कम हुई है, जहाँ पे पहले वो 7.70% था, अभी वो घटकर 7.35% हो गया है। इसके साथ ही और एक जो शेयर होल्डर है एंटफिन जो कि नीदरलैंड की है, उनका भी जो शेयर होल्डिंग है वो भी डिक्रीज़ हुआ है, जहाँ पे पहले वो 30.41% था, अब वो 30.33% हो गया है। वहीं पे अगर paytm के सीईओ और फाउंडर vijay shekhar sharma की जो होल्डिंग की बात करें paytm में तो उनका जो है होल्डिंग वो भी डिक्रीज़ हुई है, जहां पे पहले वो 15.73% था पिछले साल, वहीं पे अब ये घटकर 14.98% हो गया है। अगली न्यूज़ की बात करें तो mx takatak जिसको यहाँ पे टाइम्स ग्रुप ओन करता है, बताया यह जा रहा है कि वो जो है Indian short video apps के जो जितने भी ऐप्स है उसमें सबसे आगे है, उसको लीड कर रहा है, जहां पे सेकंड नंबर पे जो मौज है। आपको बता दूं जब टिकटॉक बैन हुआ था इंडिया में तो बहुत सारे ऐसे short platform made in India platform जो है वो लॉन्च हुए थे। इसके साथ ही मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर ऐप एनी इंटेलिजेंस की यहाँ पे माने तो उनका ये कहना है कि mx takatak जो कि टाइम्स इंटरनेट इसको ओन करता है वो अपने लॉन्च से जो कि जुलाई में हुआ था तब से जो है अब तक वो सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है। उसके बाद जो है मौज आता है जिसको शेयर चैट ओन करता है। जहाँ पे अगर मैं और यहाँ पे mx takatak की बात करूँ तो वो जब से जुलाई 2020 में लॉन्च हुआ है तब से वो जो है एक स्टेडी ग्रोथ दिखा रहा है इन टर्म्स ऑफ यूज़र्स और यूसेज टाइम। इसके साथ ही मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि mx takatak जो है उनके 7 मिलियन यूज़र्स हैं उनके प्लेटफॉर्म पे, और रिसेंटली जो है उन्होंने एम एक्स प्लेयर पे एक जो भी फॉर्मर क्रिएटर्स थे टिकटॉक के, उन बड़े क्रिएटर्स को लेके उन्होंने एक शो बनाया है, जिसको यहाँ पे M X house of fame का नाम दिया गया है। वहीं पे मौज की बात करें तो मौज को जो है शेयर चैट यहाँ पे ओन करता है। इसके साथ ही उनके जो है छः दिन में जब से वो लॉन्च हुआ था उसके छः दिन के अंदर उनके टेन मिलियन डाउनलोड्स हो गए थे। मौज ने भी जो है ओवर द टाइम एक स्टेडी ग्रोथ दिखाई है। और मैं बता दूं कि mx takatak के कंपटीशन में जो है मौज सबसे क्लोजेस्ट कॉम्पिटिटर है। वहीं पे अगर बात करें तीसरे प्लेटफॉर्म की तो वो आता है जोश, जिसको यहाँ पे डेली हंट ओन करता है। मैं आपको बता दूं कि इसकी हमने न्यूज़ भी बताई थी एक दिन पहले ही, ये यूनिकॉर्न भी बना है, आपको आई बटन में मिल जाएगा। जोश ने भी जो है एक स्टेडी ग्रोथ दिखाई है ओवर द टाइम. और मैं आपको बता दूं कि जब वो बीटा लॉन्च हुआ था तो 45 दिन के अंदर ही उन्होंने जो है more than 200 top exclusive creators को अपने प्लेटफॉर्म पे वो लेके आए थे। इसके साथ ही फोर मेगा म्यूजिक लेबल्स को भी अपने प्लेटफॉर्म पे वो लोग ले आए थे। इसके अलावा five million creators of user generated content और more than one billion video playback जो है उनके प्लेटफॉर्म पे होता है, जहाँ पे ऑन एन एवरेज एक पर्सन जो है उनके प्लेटफॉर्म पे 21 मिनट्स बिताता है। बात करें अगली न्यूज़ की तो इलॉन मस्क ने एक ट्वीट में ट्यूसडे को ये बताया था कि उन्होंने जो है एप्पल के सीईओ टिम कुक को अप्रोच किया था, जहां पे ये बताया गया था कि जब tesla के यहाँ पे बुरे दिन चल रहे थे तो वो इस कोशिश में थे कि tesla को जो है एप्पल यहाँ पे ख़रीद ले। जहाँ पे इलॉन मस्क ने ये बोला कि tesla का जो भी one tenth of its current value जो है वो यहाँ पे बेचना चाहते थे एप्पल को, जहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी बिलियन डॉलर्स में वो एप्पल को ये बेचना चाहते थे। लेकिन टिम कुक ने जो है यहाँ पे कोई भी मीटिंग लेने से, उनके साथ करने से मना कर दिया था। वहीं पे मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि tesla ने जो है 2017 में खूब पैसा बहाया है, जो भी उनके मॉडल थे इलेक्ट्रिकल व्हीकल है उसकी प्रोडक्शन को रैंप अप करने के लिए। इसके साथ ही मस्क ने ये कहा कि उन छः महीने के पीरियड में जो है उन्होंने यहाँ पे एक तरीके से प्रोडक्शन हेल फेस किया है, जहाँ पे ये बताया गया है कि इलॉन मस्क जो है अपने कंपनी के फर्श पे ही सोया करते थे ताकि जो भी प्रोडक्शन का काम हो उसको वो खुद यहाँ पे देख सके। जहाँ पे अगर और बात करें तो यहाँ पे 2017 के शुरुआत से ही एप्पल और tesla के शेयर्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़े हैं। जहाँ पे मैं आपको बता दूं कि tesla ने जो है यहाँ पे ऑल्दो ज़्यादा अर्न किया है, लेकिन उसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो अभी भी लेस देन वन थर्ड है अगर एप्पल के मुकाबले कंपेयर करें तो। वहीं पे जो एप्पल के स्टॉक्स हैं वो पिछले कुछ वीक्स में जो है वो ऊपर गए हैं। वहीं पे tesla के जो शेयर्स है वो थोड़े से नीचे गए हैं जब ये आर्टिकल निकल के आया कि एप्पल जो है यहाँ पे ड्राइवरलेस कार पे काम कर रही है, जो कि 2024 तक यहाँ पे आ सकती है जनरल पब्लिक के लिए। मैं आपको बता दूं कि इलॉन मस्क का स्टेटमेंट ये तब आया जब tesla ने जो है यहाँ पे एप्पल को ज्वाइन कर लिया है, जो कि बेंचमार्क एस एन पी इंडेक्स में लिस्ट हो गई है। अगली news की बात करें तो गूगल जो है इंडिया डिजिटाइजेशन को काफ़ी ज़्यादा पुश कर रहा है, जहां पे उन्होंने डेली हंट और ग्लांस जैसे प्लेटफॉर्म पे रिसेंटली इन्वेस्ट किया है। आपको बता दूं कि गूगल ने जो है टेन बिलियन डॉलर्स का back to back India digitisation fund यहाँ पे उन्होंने एक तरीके से इन्वेस्ट किया है, जो भी इंडिया में शॉर्ट वीडियोस प्लेटफॉर्म्स है उनके ऊपर, जहाँ पे इस डिजिटल इकोसिस्टम में इनकी जो है मांग अभी बढ़ती जा रही है। वहीं पे news ये आ रही है कि गूगल ने उस वक्त डेली हंट और इनमोबी के ग्लांस में इन्वेस्ट किया है जब जो ग्लोबल बिजनेस है वो यहाँ पे जो भी यहाँ पे एक डिमांड है इस शॉर्ट वीडियो प्लेटफॉर्म की जो बढ़ोतरी होती जा रही है, लोग इस प्लेटफॉर्म में जुड़ते जा रहे हैं, उसको कैपिटलाइज करने के लिए गूगल ने जो है ये पैसा इन्वेस्ट किया है, जहाँ पे टिकटॉक के एग्जिट के बाद जो है कई सारे ऐसे प्लेटफॉर्म अभी आ गए हैं इस मार्केट में। इसके अलावा ये भी फिगर्स यहाँ पे निकल के आए हैं कि 100 मिलियन न्यू इंटरनेट यूज़र जो है वो पिछले दो साल में जुड़े हैं, जो कि रूरल इंडिया से हैं। उनके पास अभी अभी जो है नए कनेक्शंस आए हैं। मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि डेटा ये शो करता है कि जो भी आपका इंडिया का टोटल इंटरनेट जो उसकी कंजप्शन होती है उसका जो 45% है वो यहाँ पे रूरल इंडिया से आता है। मैं आपको बता दूं कि जुलाई में ही गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई ने यहाँ पे ये बताया था कि वो लोग टेन बिलियन डॉलर जो है ओवर द ईयर इन्वेस्ट करने वाले हैं इंडिया में पाँच साल में आने वाले, जहाँ पे इंडिया का जो क्रूशियल डिजिटाइजेशन एफर्ट्स है उसको यहाँ पे बढ़ाने के लिए गूगल इन्वेस्ट करने वाला है। जहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि गूगल ने जो है यहाँ पे मुकेश अंबानी के जियो प्लेटफॉर्म पे 4.5 बिलियन डॉलर्स उन्होंने रिसेंटली इन्वेस्ट किया है, जहाँ पे उन्होंने जियो प्लेटफॉर्म्स में 7.7% का इंटरेस्ट स्टेक उन्होंने यहाँ पे लिया है। वहीं पे खबरें कुछ ऐसी भी आ रही है कि गूगल का एक मेन मोटिव ये भी है इन्वेस्ट करने का इन दोनों प्लेटफॉर्म्स में कि जो भी लोकल लैंग्वेज प्लेटफॉर्म्स के मदद से गूगल जो है यहाँ पे अपने रूट्स को रूरल इंडिया में जो रूरल यूज़र्स हैं उन तक पहुंचना चाहती है। तो दोस्तों बस ये थी आज की NBB news. मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, बहुत कुछ समझ आया होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। बाकी आप जो है यहाँ पे कमेंट भी कर सकते हैं कि आपको क्या लगता है कि जो भी ये शॉर्ट वीडियो प्लेटफॉर्म पे जो भारी इन्वेस्ट किया जा रहा है मेजॉरिटी ऑफ द कंपनीज़ के थ्रू, जो कि अभी देख रहे हैं, क्या लगता है आपको कि आने वाले टाइम में ये कितना रेलिवेंट रहेगा? जो भी आपके थॉट्स है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी अगर आप न्यू व्यूअर है, हमारे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके भी बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जब भी ऐसे नए वीडियोज़ आपके लिए लेके आए उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए।